तरु पल्लव महारा लुकाई, करई विचार करो का भाई। तेहि अवसर रावण तहावा, संग नार बहु किए बनावा। बहु विधि खल सीतई समुझावा, सामदान भय भेद दिखावा। कह रावण सुन सुमुख सयानी, मंदोदरी आदि सब रानी। तब अनुचरी करऊँ पन मोरा, एक बार बिलोक मम ओरा। तृण धरि ओट कहत बैदेही, सुमिरि अवधपति परम सनेही। सुन दस मुख खद्योत प्रकाशा, कबहु की नलनी करई विकासा। असमन समुझ कहत जानकी, खल सुधि नहीं रघुबीर बान की। सठ सुने हरि आने ही मोही, अधम लज लाज नहीं तोही। आपु ही सुनि खद्योत समा, रामहि भानु समान। परुष बचन सुनि काड़ी असी, बोला अति खिसियान सियावर रामचंद्र पद जय शरणम। हनुमान जी वृक्ष के पत्तों में छिप रहे और विचार करने लगे कि हे भाई, क्या करूं, इनका दुख कैसे दूर करूं। उसी समय बहुत सी स्त्रियों को साथ लिए सज धज कर रावण वहां आया। उस दुष्ट ने सीता जी को बहुत प्रकार से समझाया, साम दान भय और भेद दिखलाया। मैं हे सुमुखी, हे सयानी, सुनो, मंदोदरी आदि सब रानियों को मैं तुम्हारी दासी बना दूंगा, ये मेरा प्रण है। तुम एक बार मेरी ओर देखो तो सही। अपने परम स्नेही कौशलाधीश श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके जानकी जी तिनके की आड़ करके कहने लगी, हे दशमुख सुन, जुगनू के प्रकाश से कभी कमलिनी खिल सकती है? जानकी जी फिर कहती हैं, तू ऐसा ही मन में समझ ले। अरे दुष्ट, तुझे श्री रघुवीर के बाण की खबर नहीं है। अरे पापी, तू मुझे सूने में तू मुझे सूने में हर लाया। अरे अधम निर्लज्ज, तुझे लज्जा नहीं आती? अपने को जुगनू के समान और रामचंद्र जी को सूर्य के समान सुनकर और सीता जी के कठोर वचनों को सुनकर रावण तलवार निकालकर बड़े गुस्से में आकर बोला।